अब तक तो आपने सिर्फ आम, नीबू, मिर्च, गाजर, मूली और आमले के ही अचार देखे होंगे, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि लंदन के एसेक्स में एक ऐसी दुकान है, जहां इंसानी अंगों का अचार बिकता है, इस दुकान के अंदर ऐसी ऐसी खोटनाच च पोचता है, इस दुकान में घुसते ही आपको इंसानों के हाथ पैर, खोपड़ी, बाल, नाखून, जानवरों की खोपड़ी, उनके अवशेश और कई डरावनी और अजीब औगरीब चीज़ें डिब्बो में बंद रखी हुई दिखाई देंगी, यह द्रिश्य देखने पर किसी डरावनी फिल्म की तरह लगता है, इस दुकान का नाम क्यूरोसिटीच प्रॉम दफिफित कॉर्नर है, जिसके माले का नाम हैंरी स्क्राइग है, हैंरी ने अपने इस शॉप में सैक्डो ऐसी चीज़ें रखी हैं, जिससे देखकर लोग डर जाते हैं, हैंरी की इस अजीब औगरीब दुकान में जो चीज़ें रखी हुई हैं, उसमें एक शक्स का कटा हुआ हाथ, महलाओं के गर्ब, ओवरी और यहां तक की नवजात बचे का शव भी शामिल है, जिन्हें अचार रखने वाले शीशे के जार में बंद करके रखा गया है, हैंरी का कहना है मैं समझता हूँ कि कुछ लोग इन्हें खरीदना पसंद नहीं करते हैं या इन्हें बेचने को लेकर मुझे घलत मानते हैं क्योंकि एक समाज के रूप में हम आम और पर अन्ये संस्कृतियों की परमपराओं के बारे में नहीं जानते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि बहु कल बोर्ट से अनुमती भी मिली हुई है, हैंरी बताते हैं कि वो अपने शौप में इंसानी अंगों से लेकर जानवरों के अंग और ऐसी ही सेकडों अजीब और गरीब चीज़ें रखते हैं, जिनकी कीमत 10 योरो से लेकर 2650 योरो या 9900 रुपे से लेकर 2.500,000 रुपे तक ह कि अच्छाथ या जुपे से लेकर अंगों से लेकर जाह सुपे धनुपे से लेकर जाते हैं, जिनकी का विस अनुपे हैं.